बीटेक उनियन के द्वारा जो एक दिवसी धर्णे का अप लोगों ने किया है क्या मांगे सरकार से हैं हमारी एक कोस मांगे है कि हम लोग 2015 से पहले बिहार में जैई पन में लाउड थे लेकिन 2015 के बाद परकार ने हम लोग को जैई में आना बंद कर दिया और एक बीटेक के पीछे एक इंजिनियर के पीछे 10 जैई बाले होते हैं उसके अनुसार हमारी कोई बहाली होती ही नहीं है और जैई में एक ठोस बहाली होती है अभी 10,000 वेकिन्स जाई सबकी रिकॉर्मेंट हुआ नम्मर बेसित बने हैं जो भड़ी डिगरी खरीद के चाली सब्सक्राइब एक तनका उखा रहे हैं और हम लोग चार साल कट्खोड मेहनत दिनदात एक कर लेक बात एक टीचर बनने नहीं दे रहा है सरकार सबसे जादे हम लोग पढ़े लिखे लोग है आगी हम लोग बाहर कर दिया गया है लेकिन बिहार में यह बंद कर दिया गया है और भाड़ा सरकार हर तरह के रिकौर्टमेंट में विटेक वालोग बंद कर दिया है कि अपने इस अंदर में कोई ग्यापन कर दे दिया है कि प्रॉब्लम यह है यहां पर कि हम लोगों को फीटेक वालों को जेई में अलाओ नहीं किया जा रहा बहुत सारी आसी पोस्ता जहां पे लाओ नहीं किया रहा इस चक्कर में हम लोग का डिगरी समझे कि ऐसे हो रहा क कि कुछ काम कर नहीं होड़ा तो इसका रहा है यहां तो सरकार हम वीटेक वालों को जेई में अलाओ करें यहां एक तोस माग यही है कि जेई में वीटेक वालों को एलाओ किया जाए और उसके तहट सरकार जो भी मुद्दा निकालना चाहे जो भी बीच रास्ता निकाले हमें हमें मंजूर होगा लेकिन एक मिचित मागे है कि हमें एलाओ किया जाए और हर एक पद में हम लोग को अनुपात ने जड़तक यह अनुपात हम लोग को दिया जाए तो हैं प्रभव गार खी आए जाए जब प्रभव भाजे जारव बा依ालिए